कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए CGPSC pathshala क्लासेस को और करें अपने CGPSC एंड व्यापम का सपना साकार। Download the app now.
Hello student, मैं निखिल कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल CGPSC e-pathshala में। CGPSC e-pathshala में आज का टॉपिक है छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण, जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं अध्याय तीन राजकीय आय। देखिए काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है, साल भर होने वाले एग्जाम में इस चैप्टर से एक ना एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने के लिए मिलेगा। चलिए शुरू करते हैं, ध्यान दीजिएगा। सीजीपीएससी का छत्तीसगढ़ आर्थिक सर्वेक्षण 2022-23 और छत्तीसगढ़ एवं केंद्रीय बजट 2023-24 का बुक मार्केट में अवेलेबल है। इस बुक को आप इन शहरों के बुक डिपो में जाकर के ले सकते हैं। यहाँ पे शहरों के नाम, बुक डिपो के नाम, उनके कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए हैं। साथ ही साथ आप हमारे CGPSC e-pathshala के इकोनॉमिक सर्वे के बुक को हमारे mobile app CG books cart mobile app में भी जाकर के ऑनलाइन ऑर्डर कर घरों में फ्री होम डिलीवरी सर्विस के माध्यम से मंगा सकते हैं। CG books cart mobile app, जिसमें आपको CGPSC e-pathshala के साथ साथ छत्तीसगढ़ के अन्य पब्लिकेशन, अन्य कोचिंग इंस्टीट्यूट की बुक भी यहाँ पे आपको अवेलेबल हो जाएंगे, जिसे आप घर बैठे ऑर्डर कर घरों में फ्री होम डिलीवरी सर्विस के माध्यम से मंगा सकते हैं। CGPSC e-pathshala का छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन का Online Batch शुरू हो, हो चुका है। जो भी स्टूडेंट अपना रजिस्ट्रेशन कराना चाहते हैं वो CGPSC e-pathshala mobile app में जाकर के अपना रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। चलिए टॉपिक पे आते हैं, ध्यान दीजिएगा। अध्याय तीन राजकीय आय। सबसे पहले नंबर पर है आपका सकल राज्य घरेलू उत्पाद। सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी। ये होता क्या है, इसको थोड़ा ध्यान समझना। एक होता है जीडीपी और दूसरा होता है जीएसडीपी। जीडीपी और जीएसडीपी, सकल घरेलू उत्पाद और सकल राज्य घरेलू उत्पाद, दोनों की परिभाषाएं सेम है, बस दोनों में अंतर क्या है कि अगर हम सकल घरेलू उत्पाद की बात कर रहे हैं तो उसमें हम एक देश की अर्थव्यवस्था को बता रहे हैं, वहीं पर सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी में हम एक राज्य की अर्थव्यवस्था को बताएंगे। सकल घरेलू उत्पाद जीडीपी, जिसमें हम एक देश की अर्थव्यवस्था के बारे में बात करते हैं। सकल राज्य घरेलू उत्पाद नाम से ही स्पष्ट है, क्या बोला जा रहा है, सकल राज्य, जिसमें हम किसी राज्य की अर्थव्यवस्था के बारे में बताएंगे। तो यह है आपका जीडीपी और जीएसडीपी। सबसे पहले मैं आपको इसकी परिभाषा बताऊंगा, फिर एक एक करके जो है आपको एग्जांपल बताऊंगा जिससे सारी चीजें क्लियर हो जाएगी। जीडीपी सकल घरेलू उत्पाद, किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को जीडीपी कहा जाता है। किसी भी देश की यानी कि भारत देश, भौगोलिक सीमा यानी कि भारत देश की अंतर्राष्ट्रीय सीमा, किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु, यहां पे वर्ड यूज हो रहा है आपका अंतिम वस्तु, अंतिम वस्तु एवं सेवा, एवं सेवा, ठीक है। किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को जीडीपी कहा जाता है, ठीक है। किसी भी देश की भौगोलिक सीमा यानी कि भारत देश, उसकी भौगोलिक सीमा अंतर्राष्ट्रीय बॉर्डर, ठीक है। किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु, जैसे कि मान लीजिए ये एक आपके कॉटन का शर्ट है। इस कॉटन के शर्ट को बनाने के लिए सबसे पहले कपास की खेती की गई होगी, कपास को उगाया गया होगा, कपास से उसका धागा बनाया गया होगा, धागा बनाने के बाद उससे कपड़े, उससे जो है उसको बुन करके पूरे कपड़े का थान बनाया गया होगा, कपड़े के थान बनाने के बाद उसकी कटाई की गई होगी, कटाई किए जाने के बाद सिलाई किया गया होगा, तब जाकर के ये बना होगा आपका शर्ट।
तो ये शर्ट क्या है? ये शर्ट है अंतिम उत्पाद यानी कि फाइनल प्रोडक्ट। तो जब कभी भी हम जीडीपी की गणना करते हैं ना, तो उसमें रॉ मटेरियल या इसके स्टार्टिंग कॉस्ट जो शुरुआत में जो खर्च हुए उसे काउंट नहीं करते, उसकी जो अंतिम कीमत है हम उस पर आते हैं। किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य को जीडीपी कहा जाता है। यह अगर देश के परिप्रेक्ष्य में है तो देश की अर्थव्यवस्था, राज्य के परिप्रेक्ष्य में तो राज्य की अर्थव्यवस्था, सकल घरेलू उत्पाद और सकल राज्य घरेलू उत्पाद। ठीक है, अब देखिए यहां पर बात हो रही है आपके सकल राज्य घरेलू उत्पाद की। जब कभी भी आप इकोनॉमिक सर्वे पढ़ेंगे तो आपको दो वर्ड हमेशा पढ़ने के लिए मिलेगा, एक है स्थिर कीमत और दूसरा है आपका प्रचलित कीमत। अब ये होता क्या है, इसको थोड़ा ध्यान समझना, स्थिर कीमत और प्रचलित कीमत। देखिए सबसे पहले डेफिनेशन सुन लीजिए। किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य की गणना आधार वर्ष 2011-12 की कीमतों पर किया जाता है। ठीक है, अभी वर्तमान में आधार वर्ष है 2011-12। किसी भी देश की भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य की गणना आधार वर्ष 2011-12 की कीमतों पर किया जाता है, तो यह आपका स्थिर कीमतों पर जीडीपी कहलाता है। वहीं किसी भी किसी भी भौगोलिक सीमा के भीतर उत्पादित अंतिम वस्तु एवं सेवाओं के मौद्रिक मूल्य की गणना वर्तमान बाजार में प्रचलित कीमतों के आधार पर किया जाता है, तो यह प्रचलित कीमत पर जीडीपी कहलाता है। ठीक है, देखिए स्थिर कीमत जिसमें हम आधार वर्ष 2011-12 की कीमतों की बात कर रहे हैं, वहीं प्रचलित कीमत जिसमें हम वर्तमान बाजार मूल्यों की बात कर रहे हैं। ठीक, अब एग्जांपल दे रहा हूं, उस एग्जांपल को समझना। देखिए मान लीजिए मेरे जेब में सौ रुपए है, ठीक है, मेरे जेब में कितना रुपए है, सौ रुपए, और ये सौ रुपए मेरा जीडीपी है। ठीक है, मेरे सौ रुपए क्या है, जीडीपी है। सबसे पहले हम बात करते हैं स्थिर कीमत की, यानी कि वर्ष 2011-12 की। वर्ष 2011-12 में इस पेन का कीमत था दस रुपए, पेन का कीमत कितना था, दस रुपए, और मेरा जीडीपी कितना था, मेरा जीडीपी था आपका सौ रुपए, जेब में सौ रुपए है, सौ रुपए मेरा जीडीपी है। इस सौ रुपए से मैं इस दस रुपए कीमत वाली कितनी पेन खरीद सकता हूं? इस सौ रुपए से मैं दस रुपए कीमत वाली कुल दस पेन को खरीद सकता हूं। ठीक है, कुल दस पेन को खरीद सकता हूं। वहीं अगर हम बात करें प्रचलित कीमत पर, यानी कि वर्तमान बाजार मूल्य की बात करें, तो अब इस पेन की कीमत हो गई है पच्चीस रुपए और मेरा जीडीपी आज भी सौ रुपए है। इसकी कीमत कितनी हो गई है, पच्चीस रुपए, और मेरा जीडीपी कितना है आज भी, मेरा जीडीपी है आज भी सौ रुपए। तो मैं इस सौ रुपए से इस पच्चीस रुपए कीमत की कुल कितनी पेन खरीद सकता हूं, मात्र चार पेन खरीद सकता हूं। ठीक है, कितनी पेन खरीद सकता हूं, मात्र चार पेन। जैसे कि देखिए ध्यान दीजिएगा, इस समय पेन की कीमत है दस रुपए और इस समय की पेन की कीमत है आपका पच्चीस रुपए। ठीक है, मेरा मेरा जीडीपी है सौ रुपए। इस सौ रुपए कीमत से मैं ये दस रुपए वाले पेन के टोटल दस पीस खरीद सकता हूं और इस सौ रुपए जीडीपी से मैं इस पच्चीस रुपए वाले कीमत के टोटल चार पेन ही खरीद सकता हूं।
तो ये जो आपका ये जो डिफरेंस आ रहा है, इस डिफरेंस का मुख्य कारण क्या है? पहले पेन की कीमत थी दस रुपए, आज इसकी कीमत है पच्चीस रुपए, पंद्रह रुपए जो बढ़ गया वो क्या है? महंगाई। तो जो स्थिर कीमत है, स्थिर कीमत और प्रचलित कीमत के बीच का जो मेन डिफरेंस होता है वो होता है आपका महंगाई। स्थिर कीमत जो कि महंगाई से प्रभावित नहीं होती, प्रचलित कीमत जो कि महंगाई से प्रभावित होती है। ठीक है, देखिए ध्यान समझना, स्थिर कीमत और प्रचलित कीमत के बीच का मेन डिफरेंस क्या होता है? मेन डिफरेंस होता है इनके बीच का महंगाई, इन्फ्लेशन, महंगाई। ठीक है, जहां जो स्थिर कीमत जो है ये महंगाई से प्रभावित नहीं होती और प्रचलित कीमत पर महंगाई का प्रभाव पड़ता है। ठीक है, प्रचलित कीमत पर महंगाई का प्रभाव पड़ता है। ठीक, इंपॉर्टेंट है, ध्यान समझना। अब देखिए, सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी अग्रिम अनुमान 2022-23। सबसे पहले हम देखेंगे कि जीडीपी का आकार क्या है, फिर जीडीपी की प्रतिशत वृद्धि क्या है स्थिर कीमत पर और प्रचलित कीमत पर। जीएसडीपी सकल राज्य घरेलू उत्पाद, जिसका वित्तीय वर्ष 2022-23 में इस, इस स्थिर कीमतों पर जीडीपी का आकार दो लाख नवासी हजार बयासी करोड़ रुपए था। ठीक है, दो लाख नवासी हजार बयासी करोड़ रुपए स्थिर कीमतों पर जीडीपी का आकार था, जबकि प्रचलित कीमतों पर जीडीपी का आकार चार लाख संतावन हजार छह सौ आठ करोड़ रुपए। कितना? चार लाख संतावन हजार छह सौ आठ करोड़। ठीक, देखिए इसको लेकर के भी ना पिछले साल एक स्टूडेंट मेरे, मेरे पास व्हाट्सएप में मैसेज करके बोल रहा था कि सर आपने जो भी आंकड़े बताए हैं वो आधे अधूरे हैं। यहां पे हमने पांच डिजिट का आंकड़ा बताया है, स्टूडेंट मैसेज करके बोलता है कि सर इकोनॉमिक सर्वे के बुक में सात डिजिट का आंकड़ा है, आठ डिजिट का आंकड़ा है। जी हाँ, इकोनॉमिक सर्वे के बुक में आपको इस पांच डिजिट से ज्यादा सात डिजिट का आंकड़ा देखने के लिए मिलेगा। इसका मतलब ये नहीं है कि हमारे आंकड़े अधूरे हैं। ठीक है, पिछले साल बहुत बार मैसेज करा कि सर आपके बुक में आंकड़े अधूरे, आंकड़े अधूरे। जब मैंने बोला कि ठीक है फोटो खींच के भेजो, तो बोलते कि सर इसमें पांच डिजिट है, इकोनॉमिक सर्वे के बुक में सात डिजिट है। अरे तो भैया इस पांच डिजिट के आगे मैंने करोड़ लिखा है और आपके सात डिजिट के आगे वहां पे लाख लिखा हुआ है। ठीक है, और ये करोड़ लिखने के पीछे भी मेरा एक रीजन है। इकोनॉमिक सर्वे में जो लिखा है वही मैं लिख सकता हूं, लेकिन अब तक तीन बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा है और तीनों बार में ये लाख करके नहीं पूछता है। डेसिमल को आगे बढ़ाइए और डेसिमल में जो आपका लाख है उसको मैंने करोड़ों में कन्वर्ट कर दिया है। ठीक है, जो लाख में जो इकोनॉमिक सर्वे में आंकड़ा दिया गया है उस लाख के आंकड़े को मैंने करोड़ में करके लिखा, और करोड़ में करने का कारण क्या था कि ऑलरेडी एग्जाम में जो है तीन से चार बार करोड़ करके ही क्वेश्चन पूछा है, और वो भी स्थिर कीमत पर जीडीपी का आकार।
ठीक है, तो कुछ भी चीज कहीं से भी गलती निकालने की कोशिश करते हैं ना, पहले अच्छे से रिसर्च कर लीजिए। ठीक, चलिए, हाँ अभी आगे आपको अपडेट करवाऊंगा एक खनिज वाले चैप्टर में जो इंडियन मिनरल्स बुक जो आता है, जिसमें 2018 के आंकड़े, वो अपडेट होकर 2020 का हो गया है, क्योंकि हमारे इकोनॉमिक सर्वे का बुक पहले आता है, उसके बाद जो है खनिज विभाग के बाद प्रशासनिक प्रतिवेदन एक महीने बाद जारी किया जाता है, तो वो डाटा अपडेट कराऊंगा आगे आने वाले समय में। ठीक है, चलिए देखिए, जीडीपी का आकार स्थिर कीमत पर है दो लाख दो लाख नवासी हजार बयासी करोड़ रुपए। ठीक है, जबकि प्रचलित कीमत पर जीएसडीपी का आकार है चार लाख संतावन हजार छह सौ आठ करोड़ रुपए। जीडीपी में पिछले वर्ष की तुलना में आठ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है स्थिर कीमत पर, जबकि प्रचलित कीमत पर जीडीपी में आपका बारह दशमलव छह शून्य प्रतिशत twelve point six zero percent की वृद्धि दर्ज की गई है। ध्यान समझना, छत्तीसगढ़ का जो जीएसडीपी का आकार है, जीएसडीपी का आकार है स्थिर कीमतों पर दो लाख नवासी हजार बयासी करोड़ रुपए, दो लाख नवासी हजार बयासी करोड़ रुपए, जो कि पिछली वर्ष की तुलना में छत्तीसगढ़ के जीडीपी में आठ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है, जबकि प्रचलित कीमत पर छत्तीसगढ़ के जीडीपी का आकार है चार लाख संतावन हजार छह सौ आठ करोड़ रुपए, जिसमें पिछले वर्ष की तुलना में आपका बारह दशमलव छह शून्य प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। ठीक, देखिए अब आगे किसी भी, अब यहां पे देखिए, यहां पे एक लाइन लिखा हुआ है, उस लाइन को थोड़ा सा समझना। ठीक है, यहां पे जो है आपको दो लाइन लिखे हुए, उस दो लाइन को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। ये देखिए, सबसे पहले यहां पे लिखा है किसी राष्ट्र की आर्थिक स्थिति का सबसे उपयुक्त मात्रक क्या होता है और किसी राष्ट्र की आर्थिक समृद्धि का सबसे उपयुक्त मापक क्या है। ठीक है, पढ़ने में दोनों सेम लगते हैं, लेकिन दोनों के आंसर अलग अलग है और दोनों ही एग्जाम में आए हुए हैं। किसी राष्ट्र की आर्थिक स्थिति पूछेगा, किसी राष्ट्र की आर्थिक स्थिति का सबसे उपयुक्त मापक क्या है, तो वो होगा आपका सकल घरेलू उत्पाद यानी कि जीडीपी। और किसी राष्ट्र की आर्थिक समृद्धि अगर पूछेगा, आर्थिक समृद्धि या आर्थिक वृद्धि का सबसे उपयुक्त मापक क्या है पूछेगा, तो वो होगा पर कैपिटा इनकम यानी कि प्रति व्यक्ति आय। ठीक है, देखिए क्वेश्चन दोनों पढ़ने में सेम लगते हैं, यहां पे समृद्धि है, वहां पर आर्थिक स्थिति है। ठीक है, देखिए प्रति व्यक्ति आय पर कैपिटा इनकम 2022-23, ठीक, स्थिर कीमत पर छत्तीसगढ़ राज्य का प्रति व्यक्ति आय रहा छियानवे हजार दो सौ बयालीस, कितना रहा? छियानवे हजार दो सौ बयालीस, जबकि प्रचलित कीमत पर छत्तीसगढ़ का प्रति व्यक्ति आय रहा एक लाख तैंतीस हजार आठ सौ अंठानवे। ठीक, देखिए ध्यान समझना, प्रति व्यक्ति आय यानी कि एक वित्तीय वर्ष में उस राज्य के व्यक्तियों की औसत आय, ये प्रति व्यक्ति आय है, ठीक है। देखिए प्रति व्यक्ति आय पर कैपिटा इनकम 2022-23 स्थिर कीमत पर छत्तीसगढ़ राज्य का स्थिर कीमत पर प्रति व्यक्ति आय पर कैपिटा इनकम था छियानवे हजार दो सौ बयालीस, जबकि प्रचलित कीमत पर था एक तैतीस आठ अंठानवे, ठीक है, ये था। अब देखिए एक मैक्सिमम टाइम क्या होता है ना, बच्चे इसको याद करके जाते हैं स्थिर कीमत, और ये गवर्नमेंट जो है मैक्सिमम टाइम आपके स्थिर कीमत के आंकड़ों को ही पूछता है, ठीक है। बच्चे रट के जाएंगे स्थिर कीमत का, लेकिन एग्जाम में जब क्वेश्चन आता है ना, बच्चे ये ध्यान नहीं देते कि इसमें स्थिर कीमत पूछ रहा है या प्रचलित कीमत पूछ रहा है। पूछ लेगा आपका छत्तीसगढ़ राज्य का वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए स्थिर कीमत पर प्रति व्यक्ति आय कितना अनुमानित है। स्थिर कीमत का पूछेगा तो छियानवे हजार दो सौ बयालीस, और प्रचलित कीमत का पूछेगा तो एक लाख तैंतीस हजार आठ सौ अंठानवे। अब देखिए एक साल का क्वेश्चन क्या बना था, जैसे कि मान लीजिए इसी डाटा को लेकर के हम चल रहे हैं, इसी डाटा को लेकर के हम चल रहे हैं। छत्तीसगढ़ राज्य का वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए स्थिर कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय कितना अनुमानित है, क्या बोला, स्थिर कीमतों पर। उसमें जो उसने शुरू से A B C D option दिए थे, एक ऑप्शन, दो ऑप्शन, तीसरे ऑप्शन में उसने क्या कर दिया था, एक तैतीस आठ अंठानवे रुपए, और चौथा दिया था उसने इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं, ठीक। गलती होने का चांस कहां होता है ये बता रहा हूं सर। जो आपका एग्जाम है, एग्जाम में पूछा गया कि छत्तीसगढ़ राज्य का वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए स्थिर कीमतों पर प्रति व्यक्ति आय कितना अनुमानित है, लेकिन आप ये दोनों डाटा पढ़ के गए हैं छियानवे हजार दो सौ बयालीस और एक तैतीस आठ अंठानवे, ठीक है, और आपको जो है ये दोनों डाटा आपका मैच नहीं हो रहा है, शुरू के दो डाटा मैच नहीं हो रहे, लेकिन तीसरा डाटा आपको पढ़ा हुआ लग रहा है एक तैतीस आठ अंठानवे, लेकिन यहां पे ध्यान नहीं दे रहे हैं कि स्थिर कीमत में है कि प्रचलित कीमत पर है, लेकिन हां याद यह आ गया कि यह पढ़ा हुआ है और उसको लोग टिक कर दिए, जबकि इसका आंसर होता इनमें से कोई नहीं। क्यों? क्योंकि यह क्या था, यह प्रचलित कीमत पर था, यह प्रचलित कीमत पर था, जबकि एग्जाम में पूछा क्या गया था, एग्जाम में स्थिर कीमत पूछा गया था, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन घुमाता भी है, आप पढ़ के तो गए लेकिन क्या पढ़ रहे हैं और एग्जाम में एट that time आप क्या अटेम्प्ट कर रहे हैं यह इंपॉर्टेंट करता है। दोनों आंकड़ा आपका रटाया हुआ है, दोनों आंकड़ा आपका रटाया हुआ है, पूछ रहा है स्थिर कीमत, लेकिन ये डाटा को ही गायब कर देगा, उसके जगह इनमें से कोई नहीं दे देगा, और जो डाटा आपका रॉन्ग होने के चांसेस ज्यादा है उसको उस ऑप्शन में रख देगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आया है, ठीक। तो प्रति व्यक्ति आय स्थिर कीमतों पर आपका छियानवे दो सौ बयालीस और प्रचलित कीमतों पर है एक तैतीस आठ अंठानवे। प्रति व्यक्ति आय में पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में दस दशमलव नौ तीन प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है, ठीक है, ten point nine three percent, ये भी इंपॉर्टेंट है, ये परसेंटेज से भी एग्जाम में डाटा आता है। Ten point nine three percent, दस दशमलव नौ तीन प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है, ठीक। चलिए आगे देखते हैं।
सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी क्षेत्रावार क्षेत्रावार अग्रिम अनुमान प्रतिशत वृद्धि 2022-23। इस टॉपिक को समझने से पहले जो आपको एक फ्लो चार्ट, एक फ्लो डायग्राम बता रहा हूं, उसको थोड़ा सा ध्यान से समझना, ठीक है। जो फ्लो डायग्राम आपको दिखा रहा हूं उस फ्लो डायग्राम को थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। देखिए ये है आपके उद्योग समूह। क्या है? उद्योग समूह, ठीक। उद्योग समूह जो कि तीन क्षेत्रों में बटा हुआ है, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र क्या होता है, द्वितीयक क्षेत्र क्या होता है, तृतीयक क्षेत्र क्या होता है, कृषि क्षेत्र क्या होता है, उद्योग क्षेत्र क्या होता है, सेवा क्षेत्र क्या होता है, उसको पहले ध्यान समझ लीजिए। एग्जाम में एक क्वेश्चन डायरेक्ट उठाता है इससे, ठीक है, डायरेक्ट एक क्वेश्चन उठाएगा कि निम्नलिखित में से कौन सा एक क्षेत्र प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता, निम्नलिखित में से कौन सा एक क्षेत्र द्वितीयक क्षेत्र का हिस्सा नहीं है, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा एक क्षेत्र उद्योग क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता, निम्नलिखित में से कौन सा एक क्षेत्र कृषि क्षेत्र का हिस्सा नहीं है। ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, तो ध्यान से समझना। सबसे पहले मैं क्या बता रहा हूं, प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र, तृतीयक क्षेत्र। प्राथमिक क्षेत्र ऐसे उत्पाद जो हमें प्रकृति से डायरेक्ट प्राप्त होते हैं, ऐसे उत्पाद जो हमें प्रकृति से डायरेक्ट प्राप्त होते हैं प्राथमिक क्षेत्र कहलाता है, ठीक है। जैसे कि आपका, हम जो फसल उगाते हैं ये हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं। हम जो हम जमीन को खोद करके जो खनिज निकालते हैं ये हमें प्रकृति से प्राप्त होते हैं। जो जमीन के अंदर जो खनिज है उसे मानव ने तो बनाया नहीं है, मानव जो खोद के निकाल रहा है वो प्रकृति में पहले से मौजूद है। हम फसल लगा रहे हैं, बीज को बो रहे हैं, लेकिन जो उससे फसल बन रहा है वो प्रकृति हमें दे रहा है। तो ऐसे उत्पाद जो हमें प्रकृति से डायरेक्ट प्राप्त होते हैं ये प्राथमिक आपका प्राथमिक क्षेत्र के उत्पाद कहलाते हैं, ठीक। द्वितीयक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र जो कि प्राथमिक क्षेत्र के ऊपर डिपेंड करते हैं द्वितीयक क्षेत्र कहलाते हैं। तृतीयक क्षेत्र जो कि द्वितीयक क्षेत्र के ऊपर डिपेंड रहते हैं ये तृतीयक क्षेत्र कहलाते हैं, ठीक है। ध्यान समझना। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल प्राथमिक क्षेत्र, ऐसे उत्पाद जो हमें प्रकृति से डायरेक्ट मिलते हैं, ऐसे उत्पाद जो हमें प्रकृति से डायरेक्ट मिलते हैं, जैसे कि आपका कृषि, कृषि में हमने ये जो कपड़े वाला एग्जाम्पल लिया, सबसे पहले हमने कपास की खेती की, ठीक है, कपास की हमने खेती की है। अब इस कपास की खेती से जो हम कपास निकालेंगे उसका धागा बनाया जाएगा, ठीक है, धागा बनाया जाएगा और धागा बनाने के बाद उससे कपड़े का जो है थान बनाया जाएगा, कपड़े के बड़े बड़े थान बनाए जाएंगे। तो द्वितीय क्षेत्र, ये क्या, ये जो कपास है, ये कपास कहां जाएगा? ये कपास जाएगा फैक्ट्री में। कहां जाएगा? फैक्ट्री में जाएगा ये कपास। तो ये फैक्ट्री, ये जो कपड़े बनाने की जो फैक्ट्री है, ये किसके ऊपर डिपेंड कर रही है? ये कपास के खेती के ऊपर डिपेंड कर रही है। और इस फैक्ट्री में मशीनों को चलाने के लिए किसकी जरूरत है? इसमें जो है मशीनों को चलाने के लिए ह्यूमन पावर की जरूरत है, ठीक है, ह्यूमन पावर।
तो ये जो ह्यूमन है, ये जो आदमी जो इस फैक्ट्री में काम करेंगे वो किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है? वो द्वितीय क्षेत्र के ऊपर डिपेंड कर रहा है। तो जो द्वितीय क्षेत्र है वो प्राथमिक के ऊपर डिपेंड करेगा और तृतीय क्षेत्र है वो द्वितीय के ऊपर करेगा, क्योंकि इस फैक्ट्री में जाकर काम दें, काम करेंगे, अपनी सर्विस देंगे, यानी कि सेवा करते हैं ये, ठीक है, सर्विस सेक्टर है ये, ठीक है। प्राथमिक क्षेत्र जो कि हमें प्रकृति से डायरेक्ट प्राप्त होता है वो प्राथमिक क्षेत्र कहलाता है। प्रकृति से डायरेक्ट प्राप्त होने वाले उत्पाद प्राकृतिक क्षेत्र, प्राथमिक क्षेत्र। द्वितीय क्षेत्र जो कि प्राथमिक क्षेत्र के ऊपर डिपेंड करेगा, तृतीय क्षेत्र जो कि द्वितीय क्षेत्र के ऊपर डिपेंड करेगा, ठीक है। जो बता रहा हूं उसको ध्यान समझते हुए चलिएगा। अगर यहां पर हम कपास उगाएंगे नहीं, जब तक कपास उगेगा नहीं तब तक फैक्ट्री में जाएगा नहीं। और फैक्ट्री देखिए, ये फैक्ट्री जब ये फैक्ट्री में जाकर कपड़े तो बनेगा, लेकिन ये जब आपकी जब तक आकर के इंसान इन मशीनों को चलाएंगे नहीं तब तक उत्पाद निकलेगा नहीं, ठीक है। तो सब एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है, ठीक है। ये जो तृतीय क्षेत्र है, यहां के लोग जाकर क्या कर रहे हैं, यहां अपनी सेवा दे रहे हैं, सर्विस सेक्टर, ठीक। देखिए, प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत फसलें, पशुपालन, वनोद्योग एवं लट्ठे बनाना, मछली उद्योग, खनन तथा उत्खनन, ये सभी के सभी प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। फसलें जैसे कि कपास की खेती हमने की, पशुपालन जो जानवर है, उसके अलावा वनोद्योग जो लघु वन उपज इकट्ठा करते हैं, लट्ठे, मछली उद्योग जो पानियों में जो मछलियों का पालन किया जाता है, और खनन तथा उत्खनन जो खनिज जो प्रकृति में पहले से मौजूद है। तो ये सारी चीजें हमें प्रकृति से डायरेक्ट मिलती है, तो ये किसके अंतर्गत आएंगे? प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत। द्वितीय क्षेत्र जो कि प्राथमिक क्षेत्र के ऊपर डिपेंड करते हैं, ठीक है। प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत निर्माण आएगा, विनिर्माण आएगा, विद्युत आएगा, गैस तथा जल आपूर्ति आएगा और अन्य उपयोगिता है, ये द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत आएगा। और तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत व्यापार, होटल एवं जलपान गृह, परिवहन, संग्रहण एवं संचार, रेलवे, परिवहन, भंडारण, संचार एवं प्रसारण, वित्तीय सेवाएं, स्थावर संपदा, आवास गृहों को स्वामित्व तथा व्यावसायिक सेवाएं, लोक प्रशासन एवं अन्य सेवाएं, जिसमें तृतीय क्षेत्र का सबसे बड़ा जो रिसोर्स है वो है रेलवे, ठीक है। अब देखो जो चीज बताओ उसको ध्यान समझना, ये तो प्राथमिक क्षेत्र हो गया, द्वितीय क्षेत्र हो गया, तृतीय क्षेत्र हो गया। आप एक चीज और पढ़े होंगे, कृषि क्षेत्र, कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र और सेवा क्षेत्र। कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र और सेवा क्षेत्र। देखिए एक चीज तो पहले से ही समझ लेना, कृषि क्षेत्र का मतलब प्राथमिक क्षेत्र होता है ऐसा नहीं है, उद्योग क्षेत्र का मतलब द्वितीय क्षेत्र होता है ऐसा नहीं है, तृतीय क्षेत्र का मतलब सेवा क्षेत्र होता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। नीचे देखिए मैंने बॉक्स बनाया है। अगर हम इस प्राथमिक क्षेत्र में से खनन तथा उत्खनन को हटा देंगे तब जाकर के ये कृषि क्षेत्र होगा, क्योंकि ये जो जितनी भी है आपके फसलें, पशुपालन, वन उद्योग, मछली उद्योग, ये सभी के सभी कृषि क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। वहीं इस द्वितीय क्षेत्र में हम खनन तथा उत्खनन को ऐड करेंगे, खनन तथा उत्खनन को ऐड करेंगे, तब जाकर के ये क्या कहलाएगा? ये कहलाएगा आपका उद्योग क्षेत्र। और सेवा क्षेत्र बराबर तृतीय क्षेत्र। यहां मैंने बॉक्स बना करके दिया है। ये सारा एक्सप्लेनेशन आपको इकोनॉमिक सर्वे, जो गवर्नमेंट की जो बुक इकोनॉमिक सर्वे पब्लिश करती है, वहां नहीं दिया गया है। एग्जाम ओरिएंटेड जिस प्रकार से क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं उसके हिसाब से ये बुक सेट किया गया है, ठीक है। वरना गवर्नमेंट के इकोनॉमिक सर्वे को उठाए कट कॉपी पेस्ट मार देंगे तो बुक और भी पतला बनता है, लेकिन चीजें आपको अच्छे से एक्सप्लेन हो करके पूरा फ्लो डायग्राम के थ्रू आपको बताया जा रहा है। प्राथमिक क्षेत्र का मतलब कृषि क्षेत्र होगा, बिल्कुल नहीं है। कृषि क्षेत्र यानी कि प्राथमिक क्षेत्र माइनस खनन उत्खनन, द्वितीय उद्योग क्षेत्र यानी कि द्वितीय क्षेत्र प्लस खनन उत्खनन। प्रश्न पूछा जाएगा निम्नलिखित में से कौन सा एक आपका क्षेत्र द्वितीय, कौन सा एक क्षेत्र जो है ये द्वितीय क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता। उसमें देगा निर्माण, विनिर्माण, विद्युत और आपका खनन उत्खनन। खनन उत्खनन द्वितीय क्षेत्र का हिस्सा नहीं है, किसका हिस्सा है? प्राथमिक क्षेत्र का हिस्सा है। लेकिन वहीं अगर उद्योग पूछेगा तो खनन उत्खनन उद्योग के अंतर्गत आता है। गवर्नमेंट का जो इकोनॉमिक सर्वे का जो बुक है उसमें बहुत सारे टेबल बने हुए हैं, उसमें जाकर के देखिएगा, उसमें जो है इसको अलग से ऐड करता है उद्योग में खनन उत्खनन को, ठीक है। तो जो प्रा, प्राथमिक क्षेत्र जो प्रकृति से डायरेक्ट प्राप्त होता है, द्वितीय क्षेत्र जो प्राथमिक क्षेत्र पर डिपेंड करता है, तृतीय क्षेत्र जो द्वितीय क्षेत्र के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। अगर इसको और एग्जांपल ले, जैसे कि प्रकृति से, प्रकृति से हमने जो है आपके कोयला, कोयले का उत्खनन किया, ठीक है, कोयले का उत्खनन किया, कोयले को जाकर के जो है हम एक प्लांट में जलाएंगे, ठीक है। ये विद्युत, विद्युत का उत्पादन कर रहे हैं हम, इसमें जो है विद्युत का उत्पादन कर रहे हैं, यानी कि विद्युत ये किसके ऊपर डिपेंड कर रहा है? ये कोयला के ऊपर डिपेंड कर रहा है। और इस विद्युत प्लांट को चलाने के लिए लोगों की आवश्यकता है, यहां पे सेवा देने की आवश्यकता है, तो ये तृतीय क्षेत्र है, ठीक। तो ये सब आपस में एक दूसरे से आपके इंटरलिंक है। चलिए अब देखिए वापस टॉपिक पे आते हैं, ऊपर ध्यान दीजिएगा। हाँ, तो ये था सकल राज्य घरेलू उत्पाद क्षेत्रावार, क्षेत्रावार अग्रिम अनुमान प्रतिशत 2022-23। क्षेत्रवार यानी कि कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, सेवा क्षेत्र। देखिए यहां पे सबसे पहले इधर स्थिर कीमतों के बारे में बताया गया है, यहां पे प्रचलित कीमतों के बारे में बताया गया है। ये टेबल काफी इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट के ऑफिशियल इकोनॉमिक सर्वे में जाकर के देंगे तो बहुत सारे डाटा है, उसमें से सर्वाधिक और न्यूनतम यहां पे मैंने छांट के दर्शाया है। और इससे क्वेश्चन आ रहा है क्षेत्रवार सर्वाधिक वृद्धि किस क्षेत्र में हुई है, किस क्षेत्र में न्यूनतम हुई है, ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं। सबसे पहले देखिए स्थिर कीमतों पर, अगर हम स्थिर कीमतों की बात करें तो ध्यान दीजिएगा, स्थिर कीमतों पर सबसे पहले कृषि एवं संबद्ध सेवाओं में, कृषि एवं संबद्ध सेवाओं में स्थिर कीमतों पर 5.93% की वृद्धि दर्ज की गई है पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में। उद्योग क्षेत्र में 7.83% की वृद्धि दर्ज की गई है और सेवा क्षेत्र में जो है आपके 9.21% की वृद्धि दर्ज की गई है। किसमें? स्थिर कीमतों पर, ठीक है, स्थिर कीमतों पर, ठीक।
वैसे ही अगर हम प्रचलित कीमतों की बात करें तो प्रचलित कीमतों पर कृषि क्षेत्र में दस दशमलव सात शून्य प्रतिशत, ten point seven zero percent, उद्योग क्षेत्र में twelve point two one percent, बारह दशमलव दो एक प्रतिशत और सेवा क्षेत्र में चौदह दशमलव चार तीन प्रतिशत, fourteen point four three प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। सबसे पहले तो आपको ये वाले याद करने हैं, ठीक है, ये क्षेत्र याद करने हैं, ठीक, इसको याद करना है पहले। स्थिर कीमतों पर कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, सेवा क्षेत्र में कितनी वृद्धि दर्ज की गई है, प्रचलित कीमतों पर कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, सेवा क्षेत्र में कितनी वृद्धि दर्ज की गई है। अब देखिए यहां पर बात की जा रही है क्षेत्रवार प्रतिशत वृद्धि, जो अभी हमने देखा कृषि क्षेत्र के अंतर्गत क्या आते हैं, कृषि क्षेत्र के अंतर्गत फसलें, पशुपालन, मछली उद्योग, मत्स्य उद्योग, वन उद्योग ये आते हैं। उद्योग क्षेत्र के अंतर्गत निर्माण, विनिर्माण, विद्युत, गैस जलापूर्ति ये सभी आते हैं। सेवा क्षेत्र के अंतर्गत रेलवे, स्थावर संपदा ये सब आते हैं। तो अब इसमें पूछा जा रहा है कि जो हम कृषि क्षेत्र की बात कर रहे हैं, कृषि क्षेत्र में स्थिर कीमतों पर 5.93% की तो वृद्धि दर्ज की गई, लेकिन कृषि क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले जो प्रक्षेत्र है, आने वाले जो क्षेत्र है, प्रक्षेत्र है, उसमें किनमें किन किसकी वृद्धि ज्यादा रही, यानी कि जो यहां पर बात किया जा रहा है इसकी, ध्यान दीजिए, यहां पर जो है अगर हम कृषि क्षेत्र की बात कर रहे हैं तो ये ये मान लीजिए कृषि क्षेत्र है, तो फसल, पशुपालन, वनोद्योग, मछली पालन, इन चारों में से सर्वाधिक वृद्धि किसमें दर्ज की गई और सबसे कम वृद्धि किसमें दर्ज की गई। आपके उद्योग क्षेत्र के अंतर्गत निर्माण, विनिर्माण, विद्युत, गैस जल आपूर्ति, इसमें से सर्वाधिक वृद्धि किसमें दर्ज की गई और सबसे कम वृद्धि किसमें दर्ज की गई, ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक, ध्यान दीजिए। इसमें जो है आपका सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी क्षेत्रवार अग्रिम अनुमान प्रतिशत वृद्धि 2022-23, जिसमें कृषि एवं संबद्ध क्षेत्र में मछली उद्योग में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज किया गया, जबकि वनोद्योग में न्यूनतम वृद्धि दर्ज किया गया। ठीक है, ये परसेंटेज याद कर सकते हो तो बढ़िया है, नहीं याद कर सकते तो और भी बढ़िया है। ठीक है, कम से कम इसको याद रखना, इसको, ठीक है, मछली उद्योग, वन उद्योग, क्योंकि इतने सारे आंकड़े याद कर पाना पॉसिबल नहीं हो पाता। याद कर लेते हैं, बहुत अच्छी बात है, याद करने की कोशिश कीजिए, लेकिन याद नहीं कर सकते तो कृषि कम, ये देखिए आपको पहले क्या याद करना है, ये कृषि उद्योग सेवा, इसका तो पूरा परसेंटेज याद रखना है, इनका परसेंटेज याद रखना है, लेकिन अगर जो है इधर के आंकड़े याद नहीं हो रहे चलेगा, लेकिन ये याद रखना कृषि क्षेत्र के अंतर्गत स्थिर कीमतों पर किस प्रक्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई, तो मछली उद्योग में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई, सबसे कम वृद्धि वन उद्योग में दर्ज की गई। वहीं उद्योग क्षेत्र के अंतर्गत सर्वाधिक वृद्धि आपके विद्युत, गैस एवं जलापूर्ति के अंतर्गत दर्ज की गई और सबसे कम वृद्धि आपके विनिर्माण के अंतर्गत किया गया। अगर हम सेवा क्षेत्र की बात करें तो सेवा क्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि व्यापार, होटल व जलपान गृह में किया गया, सबसे कम वृद्धि स्थावर संपदा में किया गया। यह कृषि एवं संबद्ध सेवा वाले से बहुत बार क्वेश्चन आया है, ठीक है, कृषि और उद्योग वाले को तो पहले कीजिएगा और स्पेशली स्थिर कीमत वाले डाटा को पहले याद करना है।
ठीक है, मैं यहाँ पे आपको परसेंटेज नहीं बता रहा हूँ, परसेंटेज देख करके याद कर लीजिएगा कितना परसेंट याद करेंगे। परसेंट ये याद करना है, कृषि और उद्योग उद्योग कृषि एवं संबद्ध सेवा के अंतर्गत 5.93% की वृद्धि दर्ज की गई, उद्योग क्षेत्र के अंतर्गत 7.83%, सेवा क्षेत्र के अंतर्गत 9.21% की वृद्धि दर्ज की गई है। कृषि क्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि आपके मछली उद्योग में, सबसे कम वृद्धि आपके वन उद्योग में। उद्योग क्षेत्र के अंतर्गत सर्वाधिक वृद्धि विद्युत गैस जल आपूर्ति में, सबसे कम विनिर्माण में। सेवा क्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि व्यापार, होटल एवं जलपान गृह में, सबसे कम स्थावर संपदा में। ठीक है, देखिए विनिर्माण ऐसा देख के लगता है कि विनिर्माण में सर्वाधिक वृद्धि होगा, लेकिन इसमें क्या है, न्यूनतम वृद्धि दर्ज की गई है स्थिर कीमतों पर वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए। वहीं अगर हम प्रचलित कीमतों की बात करें तो कृषि क्षेत्र में वृद्धि दर 10.70%, उद्योग क्षेत्र में 12.21%, सेवा क्षेत्र में 14.43%। प्रचलित कीमतों पर कृषि एवं संबद्ध सेवा के अंतर्गत सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई पशुपालन में, सबसे कम वृद्धि दर्ज की गई वनोद्योग में। उद्योग क्षेत्र के अंतर्गत सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई विद्युत गैस एवं जल आपूर्ति में, सबसे कम दर्ज किया गया आपके विनिर्माण में। दोनों में सेम है, ठीक है, दोनों में सेम है। सेवा क्षेत्र के अंतर्गत सर्वाधिक वृद्धि दर्ज किया गया आपके व्यापार, होटल एवं जलपान गृह में, सबसे कम दर्ज किया गया आपके स्थावर संपदा में, यह भी दोनों में सेम है। ठीक है, क्वेश्चन कहां से बनेगा? कृषि क्षेत्र से बनेगा। अब वहाँ पे आपको ध्यान देना है कि सर्वाधिक वृद्धि किस क्षेत्र में दर्ज की गई और वो वो प्रचलित कीमत पूछ रहा है कि स्थिर कीमत पूछ रहा है। ठीक है, इसको थोड़ा सा देख करके लगाना। ठीक, चलिए आ, इसका परसेंटेज नहीं बता रहा हूं, परसेंटेज देख करके याद कर लीजिए। इसमें मेन परसेंटेज आपको ये दोनों कॉलम का याद रखना है, ये परसेंटेज को याद रखना, बाकी साइड वाले का नाम भी याद कर लेंगे तो बहुत है आपके लिए। ठीक, बाकी मेंस आंसर राइटिंग में तो ये टेबल बना दिए वही सफिशिएंट है, अपने आप में एक पूरा उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ये तो हमने क्षेत्रवार देख लिया। अब देखिए छत्तीसगढ़ के जीएसडीपी में स्थिर कीमतों पर 8% की वृद्धि दर्ज की गई, जबकि प्रचलित कीमत पर 12.60% की वृद्धि दर्ज की गई। अब यहां पे जीडीपी की बात हो रही है तो जीडीपी का मतलब कृषि, उद्योग एवं सेवा और इसके पूरे के पूरे क्षेत्र, यानी कि ओवरऑल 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 का मतलब फसलें, पशुपालन, मछली पालन, वन उद्योग, निर्माण, विनिर्माण, विद्युत गैस जल आपूर्ति, स्थावर संपदा, रेलवे, जलपान गृह, सभी में ओवरऑल सर्वाधिक वृद्धि किसमें दर्ज की गई पूछा जाएगा तो सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई है होटल, व्यापार, होटल एवं जलपान गृह में स्थिर कीमतों पर। ठीक है, सबसे कम वृद्धि दर्ज किया गया है स्थावर संपदा पर। प्रचलित कीमत पर जीएसडीपी में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई है खनन एवं उत्खनन में 24.45%। ठीक है, जब से कम वृद्धि, जबकि सबसे कम वृद्धि दर्ज की गई है आपके स्थावर संपदा में। प्रश्न पूछा जाएगा वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए प्रचलित कीमतों पर छत्तीसगढ़ के सकल राज्य घरेलू उत्पाद में किस प्रक्षेत्र की सर्वा, किस प्रक्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई? तो खनन तथा उत्खनन क्षेत्र में प्रचलित कीमतों पर सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको याद करना, इस टेबल को अच्छे से पढ़ लेना। अब देखिए यहां पर बना हुआ है आपका पाई डायग्राम। सबसे पहले सकल राज्य घरेलू उत्पाद जीएसडीपी क्षेत्रवार अग्रिम अनुमानित प्रतिशत भागीदारी, यहां पे भागीदारी पूछ रहा है, यानी कि जो छत्तीसगढ़ के जीडीपी का आकार है, छत्तीसगढ़ के जीडीपी के आकार में कृषि क्षेत्र की भागीदारी कितनी है, उद्योग क्षेत्र की भागीदारी कितनी है और सेवा क्षेत्र की भागीदारी कितनी है। देखिए अगर आप यहां पे ध्यान देंगे तो छत्तीसगढ़ के इस जीडीपी का आकार स्थिर कीमतों पर कितना है, दो नवासी दो नवासी जीरो बयासी, कितना है, दो नवासी जीरो बयासी। ध्यान दीजिएगा, छत्तीसगढ़ के जीडीपी का आकार स्थिर कीमतों पर, स्थिर कीमतों पर कितना है, दो नवासी जीरो बयासी करोड़ रुपए, ये छत्तीसगढ़ के जीडीपी का कुल आकार है। ठीक है, छत्तीसगढ़ के जीएसडीपी का आकार है। तो ये आपका दो लाख नवासी हजार बयासी करोड़ रुपए में से कृषि क्षेत्र की भागीदारी है 16.91%, सोलह दशमलव नौ एक प्रतिशत। यानी कि छत्तीसगढ़ के स्थिर कीमत पर जो जीडीपी का कुल आकार है, कुल जीडीपी का सोलह दशमलव नौ एक प्रतिशत हिस्सा कृषि क्षेत्र का है, जबकि स्थिर कीमतों पर छत्तीसगढ़ के कुल जीडीपी का 49.88%, ठीक है, उनचास दशमलव आठ आठ प्रतिशत हिस्सा उद्योग क्षेत्र का है। छत्तीसगढ़ का दो लाख नवासी हजार बयासी करोड़ रुपए में से तैंतीस दशमलव दो एक प्रतिशत हिस्सा किसका है, यह सेवा क्षेत्र का है। यानी कि जो जीडीपी का जो कुल आकार है, कुल जीडीपी का सोलह दशमलव नौ एक प्रतिशत कृषि क्षेत्र, आपका 49.88% उद्योग क्षेत्र, जबकि 33.21% हिस्सा किसका है, सेवा क्षेत्र का है। प्रश्न पूछा जाएगा, वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए स्थिर कीमतों पर निम्नलिखित में से किस क्षेत्र की भागीदारी जीडीपी में सर्वाधिक है? तो किस क्षेत्र की भागीदारी जीडीपी में सर्वाधिक है? 16 बड़ा है, 33 बड़ा है या आपका 49 बड़ा है? उनचास बड़ा, यानी कि उद्योग क्षेत्र की भागीदारी सर्वाधिक है। प्रश्न पूछा जाएगा वित्तीय वर्ष 2000, प्रश्न पे ध्यान देते हुए चलिएगा, ये सारे प्रश्न एग्जाम में ऑलरेडी पूछा गया है। वित्तीय वर्ष 2022-23 में, वित्तीय वर्ष 2022-23 में स्थिर कीमतों पर छत्तीसगढ़ के कुल जीडीपी का, कुल जीडीपी में उद्योग क्षेत्र की भागीदारी कितने प्रतिशत है? वित्तीय वर्ष 2022-23 में स्थिर कीमतों पर छत्तीसगढ़ के कुल जीडीपी में कृषि क्षेत्र की भागीदारी कितनी प्रतिशत है? ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। ये तीनों परसेंटेज आपको कंठस्थ याद होने चाहिए। कृषि क्षेत्र की भागीदारी कुल जीडीपी का 16.91, 16.91 प्रतिशत, उद्योग क्षेत्र का 14.88, उनचास दशमलव आठ आठ प्रतिशत और सेवा क्षेत्र का है आपका 33.21 यानी कि 33.21 प्रतिशत। ठीक, अब देखिए ये तो हो गई भागीदारी। देखिए ये क्या है, ये है भागीदारी है, भागीदारी या हिस्सेदारी, वृद्धि दर नहीं है, भागीदारी या हिस्सेदारी, हिस्सेदारी। ठीक, यानी कि अगर आप देखें उद्योग क्षेत्र कितना है, उद्योग क्षेत्र लगभग 50% है और ये कितना है, ये दो करोड़ नब्बे लाख के आसपास दिख रहा है, सॉरी दो लाख नब्बे हजार के आसपास है। अगर हम राउंड फिगर करें दो लाख नब्बे हजार करोड़ रुपए, तो दो लाख नब्बे हजार यानी कि उसका आधा, आधा कितना होगा, दो लाख नब्बे हजार का आधा एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ रुपए केवल उद्योग क्षेत्र की भागीदारी है। इसका आधा कितना होगा, इसको राउंड फिगर करेंगे दो नब्बे हजार, इसका आधा कितना होगा एक पैंतालीस हजार। ठीक है, ये 50 परसेंट, लगभग 50 परसेंट भागीदारी उद्योग क्षेत्र की है। ठीक है, वैसे ही इस डाटे का 16 परसेंट, सोलह दशमलव नौ एक परसेंट और दो नवासी बयासी करोड़ रुपए में से तैंतीस दशमलव दो एक प्रतिशत की हिस्सेदारी सेवा क्षेत्र की है। अब देखिए ये तो हो गया आपके कृषि उद्योग सेवा। अब कृषि के अंतर्गत हमने क्या देखा था, फसलें, पशुपालन, मत्स्य पालन, ठीक है, वन उद्योग। तो कृषि क्षेत्र के अंतर्गत किस प्रक्षेत्र की भागीदारी 16% तो कृषि क्षेत्र की है, लेकिन इस 16% में से भी सर्वाधिक हिस्सेदारी किसकी है, सर्वाधिक हिस्सेदारी फसलों की है, 9.89%। 16%, सोलह दशमलव नौ एक प्रतिशत में से 9.89 प्रतिशत भागीदारी ये जो है फसलों की है। वैसे ही जो आपका 49.88% जो उद्योग क्षेत्र जो है जीडीपी में उद्योग क्षेत्र की भागीदारी है, इस 49.88 में से विनिर्माण की भागीदारी सर्वाधिक भागीदारी है कितना, 18.67%, अठारह दशमलव छह सात प्रतिशत। वैसे ही सेवा क्षेत्र जो कि 33.21% है, इस 33.21% में से 7.28% भागीदारी स्थावर संपदा की है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखना। जो बताते हुए चल रहा हूं, जो आपको क्वेश्चन एक्सप्लेन करते हुए चल रहा हूं, उस क्वेश्चन को भी समझते हुए करते हुए चलिए। अब ये तो हो गया स्थिर कीमत। अब आते हैं हम प्रचलित कीमत। देखिए प्रचलित कीमत पर छत्तीसगढ़ के जीडीपी का आकार कितना है, चार संतावन छह सौ आठ करोड़ रुपए। कितना है, चार संतावन छह सौ आठ। ठीक, देखिए छत्तीसगढ़ के जीडीपी का आकार प्रचलित कीमत पर है चार संतावन छह सौ आठ करोड़ रुपए। ये क्या है? ये है छत्तीसगढ़ के जीएसडीपी का आकार। छत्तीसगढ़ के चार संतावन छह सौ आठ करोड़ रुपए में से 21.79, इक्कीस दशमलव सात नौ प्रतिशत भागीदारी कृषि क्षेत्र की है, जबकि चार संतावन छह सौ आठ करोड़ रुपए में से पैंतीस दशमलव नौ तीन प्रतिशत की भागीदारी सेवा क्षेत्र की है। चार संतावन छह सौ आठ करोड़ रुपए में से बयालीस दशमलव दो आठ प्रतिशत की भागीदारी आपके उद्योग क्षेत्र की है। छत्तीसगढ़ के जीडीपी का आकार प्रचलित कीमत पर कितना है? चार संतावन छह सौ आठ करोड़ रुपए। इस चार संतावन छह सौ आठ करोड़ रुपए में से सर्वाधिक भागीदारी जीडीपी में किस क्षेत्र की है? उद्योग क्षेत्र की है, लगभग बयालीस परसेंट, बयालीस दशमलव दो आठ प्रतिशत की भागीदारी है आपके प्रचलित कीमत पर उद्योग क्षेत्र की जीडीपी में। ठीक है, ध्यान समझते हुए चलिएगा, जो बताते हुए जो बता रहा हूं। प्रश्न पूछा जाएगा वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए प्रचलित कीमतों पर छत्तीसगढ़ के कुल जीडीपी में कृषि क्षेत्र की भागीदारी कितनी है। ठीक है, प्रश्न पूछा जाएगा वित्तीय वर्ष 2022-23 में प्रचलित कीमत पर छत्तीसगढ़ के कुल जीडीपी में उद्योग क्षेत्र की भागीदारी कितनी है, उद्योग क्षेत्र की कितनी है, कृषि क्षेत्र की कितनी है, सेवा क्षेत्र की कितनी है। चार आपका परसेंटेज ऑप्शन में देगा, इंडिविजुअल क्वेश्चन आता है। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए, ठीक है, वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए प्रचलित कीमत पर छत्तीसगढ़ के जीडीपी में सर्वाधिक भागीदारी किस क्षेत्र की है? कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, सेवा क्षेत्र, तो किस क्षेत्र की है? उद्योग क्षेत्र की। ठीक है, तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं। अब देखिए, इस कृषि क्षेत्र में कृषि क्षेत्र की भागीदारी 21.79% है, 21.79% कृषि क्षेत्र में सर्वाधिक भागीदारी किसकी है पूछा जाए, कृषि क्षेत्र के अंतर्गत फसलें, मछली पालन, पशुपालन, वन उद्योग आते हैं, तो उसमें सर्वाधिक जो भागीदारी है कृषि क्षेत्र के अंतर्गत वो फसलों की है। कृषि क्षेत्र का तो 21.79 है, लेकिन इस 21.79 में सर्वाधिक कंट्रीब्यूशन फसलों का है। वैसे उद्योग क्षेत्र की भागीदारी 42.28% है, लेकिन इस 42.28% में सर्वाधिक भागीदारी आपके निर्माण की है। देखिए निर्माण का कितना है, 13.68। अब यहां पे ध्यान देना, गलती होने का चांस कहां पर है? अगर प्रचलित कीमत, अगर जो है स्थिर कीमत पर पूछ रहा है, स्थिर कीमत पर उद्योग क्षेत्र में सर्वाधिक भागीदारी किसकी है पूछा जाएगा तो निर्माण की। वहीं पर अगर प्रचलित कीमत पर उद्योग क्षेत्र में सर्वाधिक भागीदारी किसकी है पूछेगा तो यह है निर्माण। स्थिर पर विनिर्माण और आपका प्रचलित पर निर्माण। थोड़ा ध्यान से समझना, निर्माण और विनिर्माण दोनों अलग अलग होते हैं, ठीक है। यहां पर प्रचलित कीमत पर है निर्माण और स्थिर कीमत पर है आपका विनिर्माण। वैसे ही अगर सेवा क्षेत्र की बात किया जाए, प्रचलित कीमत पर सेवा क्षेत्र की भागीदारी 35.93% है। इस 35.93% में अन्य सेवाओं की भागीदारी सर्वाधिक है, ठीक। तो ये पाई चार्ट को अच्छे से करना, गवर्नमेंट के इकोनॉमिक सर्वे की बुक में कोई पाई चार्ट बना हुआ नहीं रहता, इसको अलग से आपके लिए बनाया गया है, ठीक है, इसको ड्रॉ किया गया है। नेक्स्ट देखिए, अभी हम देखें इससे पहले कि छत्तीसगढ़ में जो वृद्धि दर है, ठीक है, जो हमने वृद्धि दर देखा, सर्वाधिक वृद्धि दर, न्यूनतम वृद्धि दर, अब इस, इसका जो है एक, एक टेबुलेशन में उसको हम कवर कर रहे हैं। छत्तीसगढ़ राज्य सकल घरेलू उत्पाद प्रक्षेत्रवार अग्रिम अनुमान प्रतिशत वृद्धि, ठीक है, और प्रतिशत भागीदारी। इससे पहले हमने प्रतिशत वृद्धि और प्रतिशत भागीदारी देख लिया है, उसको एक हम टेबल में उसको फिर से कवर कर रहे हैं। देखिए इधर दिया गया है प्रतिशत वृद्धि और दूसरे तरफ दिया गया है प्रतिशत भागीदारी, ठीक है। पिछले वर्ष की तुलना में किस प्रक्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई और पिछले वर्ष की तुलना में किस प्रक्षेत्र की सर्वाधिक भागीदारी है आपके जीएसडीपी में, ठीक है। देखिए अगर हम बात करें, इसमें ओवरऑल बात किया जा रहा है, क्या बात किया जा रहा है, ओवरऑल, ठीक है। ओवरऑल यानी कि कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, सेवा क्षेत्र और उसके अंतर्गत आने वाले सब सभी के सभी प्रक्षेत्र, फसलें, पशुपालन, मछली पालन, वन उद्योग, विनिर्माण, निर्माण, आपके विद्युत, गैस जलापूर्ति, रेलवे, स्थावर संपदा, ये सारे चीज ओवरऑल की बात की जा रही है। अगर ओवरऑल बात किया जाए तो सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई है व्यापार, होटल, जलपान गृह में 16 पॉइंट आपके 95 परसेंट और न्यूनतम वृद्धि दर्ज किया गया है आपका स्थावर संपदा में कितना, 1.64 परसेंट। वैसे ही अगर ये तो हो गई वृद्धि दर, अब यहां आती भागीदारी। छत्तीस छत्तीसगढ़ के कुल जीडीपी में सर्वाधिक भागीदारी किस प्रक्षेत्र की है पूछा जाए तो विनिर्माण की। ओवरऑल, ओवरऑल यानी कि फसल, फसल, पशुपालन, मछली पालन, निर्माण, विनिर्माण, आपका खनन तथा उत्खनन, ये सभी ओवरऑल बात किया जा रहा है यहां, ठीक है। तो सर्वाधिक यहां स्थिर कीमतों पर, और ये आंकड़े आपको आपके लिए स्थिर कीमतों पर ही है, ठीक है, प्रचलित कीमतों की यहां बात नहीं हो रही है, प्रचलित कीमतों पर जाएगा भी नहीं, स्थिर कीमतों की है। स्थिर कीमतों पर सर्वाधिक वृद्धि विनिर्माण की 18.67 परसेंट, अठारह दशमलव छह सात प्रतिशत, और न्यूनतम वृद्धि है आपकी भंडारण की शून्य दशमलव एक शून्य प्रतिशत, ये आया हुआ है। प्रश्न पूछा जाएगा कि वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए छत्तीसगढ़ के जीडीपी में किस प्रक्षेत्र की भागीदारी सबसे कम रही, तो किसकी भागीदारी सबसे कम रही, भंडारण की, ठीक है, इंपॉर्टेंट है इसको करना। आगे देखिए, अब बात आती है खनन उत्खनन की। खनन उत्खनन के आंकड़े अलग से पूछे जाते हैं। खनन उत्खनन प्रक्षेत्र प्रतिशत वृद्धि एवं कमी स्थिर कीमतों पर, यहां पर जो है आपके छह साल के आंकड़े दर्शाए गए हैं, ठीक है, और इसमें प्रतिशत वृद्धि और कमी बोला जा रहा है, यानी कि पिछले वर्ष की तुलना में प्रतिशत वृद्धि और कमी। देखिए अगर हम बात करें, यहां पर है वर्ष, वर्ष 2017-18 में इसमें वृद्धि दर्ज की गई आपके 6.81 परसेंट, अठारह उन्नीस में 7.96 परसेंट, जबकि 19-20 में ये ऋणात्मक रहा माइनस दो दशमलव एक आठ प्रतिशत, बीस इक्कीस में आपका दो दशमलव आठ तीन प्रतिशत, इक्कीस बाईस में तीन दशमलव सात शून्य प्रतिशत और बाईस तेईस में दस दशमलव सात चार प्रतिशत ये वृद्धि रही। अब प्रश्न पूछा जाएगा कि खनन तथा उत्खनन में स्थिर कीमतों पर किस वित्तीय वर्ष में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई करके, तो ध्यान दीजिएगा वित्तीय वर्ष 2022-23 में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई।
प्रश्न पूछा जाएगा कि खनन तथा उत्खनन के अंतर्गत किस वित्तीय वर्ष में सबसे कम, निम्नलिखित में से किस वित्तीय वर्ष में सबसे कम वृद्धि दर्ज की गई? तो वित्तीय वर्ष 2019-20 में आपकी सबसे कम वृद्धि दर्ज की गई। विगत छह वर्षों में, विगत छह वर्षों में किस वर्ष खनन तथा उत्खनन में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई? तो 2022-23 में सर्वाधिक वृद्धि दर्ज की गई। विगत छह वर्षों में खनन तथा उत्खनन में किस वर्ष न्यूनतम वृद्धि दर्ज की गई? तो 2019-20 में न्यूनतम वृद्धि दर्ज की गई। तो ऐसा आता है, ये पूरा का पूरा टेबल आपको याद होना चाहिए खनन तथा उत्खनन का। ये खनन तथा उत्खनन से अलग प्यार है आपको सीजीपीएससी को, इससे क्वेश्चन पूछता ही है, ठीक है। अगर भागीदारी की बात करें तो देखिए भागीदारी में आप केवल इसको याद करेंगे तो भी चलेगा, वित्तीय वर्ष 2022-23 का, क्योंकि करंट ईयर का ज्यादा पूछता है। वित्तीय वर्ष 2022 से 23 में जीडीपी में खनन तथा उत्खनन क्षेत्र की भागीदारी स्थिर कीमत पर कितना अनुमानित है? 10.75% अनुमानित है, ठीक। बस चलिए अब आगे बढ़ते हैं, ध्यान दीजिए। नेक्स्ट है आर्थिक विकास दर 2022-23। आर्थिक विकास दर, एक तरफ छत्तीसगढ़ के डाटा दिए गए हैं और दूसरे तरफ भारत के डाटा दिए गए हैं, और दोनों के दोनों स्थिर कीमतों पर है। छत्तीसगढ़ का, छत्तीसगढ़ का जो वृद्धि दर है, छत्तीसगढ़ का वृद्धि दर या विकास दर बोलिए, वो है 8%, जबकि भारत का विकास दर रहा वित्तीय वर्ष 2022-23 में 7%, यानी कि छत्तीसगढ़ का वृद्धि दर भारत से अधिक है। वही अगर हम कृषि क्षेत्र की बात करें तो कृषि क्षेत्र का वृद्धि दर छत्तीसगढ़ का रहा 5.93%, भारत का रहा 3.45%। यहां पर भी छत्तीसगढ़ का कृषि दर भारत से सर्वाधिक है। औद्योगिक क्षेत्र का वृद्धि दर छत्तीसगढ़ का रहा 7.83%, भारत का रहा 4.11%। औद्योगिक क्षेत्र वृद्धि दर में भी हमारा छत्तीसगढ़ सर्वाधिक है। सेवा क्षेत्र की बात करें तो सेवा क्षेत्र में वृद्धि दर छत्तीसगढ़ का रहा आपका 9.21%, भारत का रहा 9.14%। यहां पर भी हमारे छत्तीसगढ़ जो है भारत से सेवा क्षेत्र की वृद्धि दर सर्वाधिक है, ठीक है। यानी कि जीडीपी और उसके जितने भी आपके ये आप जीडीपी और उसके जितने भी घटक है उन सभी में जो वृद्धि दर है वो भारत के कंपैरिजन में सर्वाधिक है, ठीक है, भारत के कंपैरिजन में सर्वाधिक है। छत्तीसगढ़ का आपका विकास दर कितना है? 8%, छत्तीस और भारत का कितना है? 7%। कृषि क्षेत्र का विकास दर कितना है? छत्तीसगढ़ का 5.93%, भारत का है 3.45%। औद्योगिक क्षेत्र का छत्तीसगढ़ का है 7.83%, भारत का है आपका 4.11%। सेवा क्षेत्र का आपका छत्तीसगढ़ का है 9.21%, भारत का है 9.14%। अब प्रति व्यक्ति आय की बात हो रही है। देखिए ये जो शुरू के जो ये आंकड़े हैं सेवा क्षेत्र तक, ये सभी सभी किसमें है? ये स्थिर कीमत पर है, स्थिर कीमत पर। जबकि निचले वाला ये ये जो आपका प्रति व्यक्ति आय है ये प्रचलित कीमत पर है। प्रचलित कीमत पर छत्तीसगढ़ का प्रति व्यक्ति आय है एक लाख तैंतीस हजार आठ सौ अंठानवे, जबकि भारत का प्रति व्यक्ति आय है एक लाख सत्तर हजार छह सौ बीस। ठीक है, तो इसमें छत्तीसगढ़ का प्रति व्यक्ति आय कम है भारत के प्रति व्यक्ति आय से। छत्तीसगढ़ के प्रति व्यक्ति आय में पिछले वित्तीय वर्ष की तुलना में दस दशमलव नौ तीन प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई, जबकि भारत के प्रति व्यक्ति आय में तेरह दशमलव सात प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई। ये टेबल काफी इंपॉर्टेंट है, इस टेबल में जितने भी डाटा दिए गए हैं उस सबको रिवाइज कीजिएगा। ये टेबल से भी सेपरेट क्वेश्चन आता है। यहां पे जो डायग्राम दिया गया है, डायग्राम कुछ नहीं है, ये डायग्राम जो है ये छत्तीसगढ़ और भारत में, ये देखिए छत्तीसगढ़ और देश में क्षेत्रवार योगदान, कृषि क्षेत्र का योगदान और आपका भारत कृषि क्षेत्र, उद्योग क्षेत्र, सेवा क्षेत्र का छत्तीसगढ़ में योगदान क्या रहा और देश में योगदान क्या रहा, इसको अगर आप करना चाहे तो इसे भी कर सकते हैं। इससे क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना उतनी नहीं है, ठीक है, लेकिन कर सकते हैं। जैसे कि यहां पे योगदान बोल रहा है जीडीपी में छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ के कुल देखिए यहां पे ध्यान दीजिएगा, यह है कृषि क्षेत्र। छत्तीसगढ़ के जीडीपी में कृषि क्षेत्र का योगदान 16.91 परसेंट है, जबकि देश के कुल जीडीपी में कृषि क्षेत्र का योगदान 15 परसेंट है। छत्तीसगढ़ का ज्यादा है। उद्योग क्षेत्र में छत्तीसगढ़ का जो उद्योग क्षेत्र में छत्तीसगढ़ कुल जीडीपी में उद्योग क्षेत्र का आपका जो प्रतिशत भागीदारी है वो है 49.88, जबकि देश का जो है वो कितना है 30 परसेंट। सेवा क्षेत्र के जीडी सेवा क्षेत्र में देश के कुल जीडीपी में सेवा क्षेत्र का योगदान 55 प्रतिशत है, जबकि छत्तीसगढ़ का जीडीपी में सेवा क्षेत्र का योगदान मात्र 33.21 परसेंट है। ठीक है, तो ये कंपैरिजन को भी कर लीजिएगा। सारा डाटा इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर से बहुत से क्वेश्चन एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं। ठीक है, तो इसको थोड़ा सा अच्छे से कीजिएगा, बाकी इसको हम कर चुके हैं। यहां होता है आपका अध्याय तीन समाप्त। किसी प्रकार का डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।